अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे चैनल को देखने का और Subscribe करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद है आपको हमारे लेसन्स पसंद आते होंगे। आपकी तजावीज़ की रोशनी में मेरी कोशिश है कि हम इनको मज़ीद इम्प्रूव करते रहें।
आज हम बात करेंगे दोस्तों W-Fragen के बारे में। W-Fragen यानी डब्ल्यू क्वेश्चंस, ये वो सवालात होते हैं जिनमें कि आप डब्ल्यू से शुरू होने वाला क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इनको W-Fragen कहते हैं। आज के लेसन में हमारा मकसद ये होगा कि मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि W-Fragen क्या होते हैं और कौन-कौन से होते हैं, उनका मतलब क्या होता है। फिर ये कि आप ये भी सीखेंगे कि W-Fragen के जो सवालात बनते हैं उसमें स्ट्रक्चर क्या होता है सवाल का, यानी क्वेश्चनल प्रोनाउन कहाँ पर आता है, पर्सन कहाँ पर आता है, वर्ब कहाँ पर आता है, तो इसको देखेंगे। उसके अलावा आपको मालूम है कि जर्मन ज़ुबान में चार सो कॉल्ड केसेस हैं, यानी नॉमिनाटिव, आकुजाटिव, डाटिव और गेनिटिव। हम इन केसेस में तो डीपर नहीं जाएंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि इनके लिए कौन से क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल होते हैं और W-Fragen इनके में कैसे बनते हैं। और आखिर में दोस्तों मैं आपके लिए कुछ जुमले और सवालात मैंने तैयार किए हैं, आप उसमें ज़रा प्रैक्टिस कर सकते हैं सही कनेक्ट करेक्ट क्वेश्चनल प्रोनाउन लगाने की, और आप वहाँ पर वीडियो को पॉज कीजिएगा और जब आप कर लें तो फिर आप आगे देखिएगा तो आपको उसके जवाबात भी नज़र आ जाएंगे, तो आप देख लेंगे कि आपने कहाँ गलतियाँ की हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। W-Fragen, जैसे मैंने कहा आपको डब्ल्यू क्वेश्चंस को कहते हैं। ये वो सवालात होते हैं जिनमें क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल होते हैं जो कि डब्ल्यू से स्टार्ट होते हैं। फ्रा क्वेश्चनल प्रोनाउन को दोस्तों आप जर्मन में Fragewörter भी कह देते हैं, यानी क्वेश्चनल वर्ड्स, और Fragepronomen भी कह देते हैं। इनको इंग्लिश में इंटेरोगेटिव प्रोनाउन भी कह देते हैं। तो इनके इस तरह से बहुत से नाम हैं, लेकिन ये इस किस्म के वर्ड्स होते हैं जिस तरह आप देख रहे हैं, was, wie, wo, woher, warum, wer। और was का मतलब है जिस तरह क्या, wie का मतलब कैसे, वो का मतलब कहाँ, woher यानी कहाँ से, warum यानी क्यों, वेयर कौन। तो ये मैंने आपको सिर्फ मिसाल के तौर पे ये कुछ क्वेश्चनल प्रोनाउन लिखे हैं। आप देखिए उर्दू में हम क्वेश्चनल प्रोनाउंस में काफ से बनाते हैं, कहाँ, कैसे, क्या, क्यों, और जर्मन में और इंग्लिश में भी हम डब्ल्यू से बनाते हैं। इंग्लिश में जिस तरह what, where, when, Y वगैरह। चलिए अब इन क्वेश्चनल प्रोनाउंस को एक एक करके देखते हैं। क्वेश्चनल प्रोनाउंस तो दोस्तों बहुत से हैं, लेकिन अब सारे बताना आपको एक वीडियो में मुमकिन नहीं है, लेकिन उनमें जो सबसे अहम है उनके उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा उनका मतलब बताऊंगा और एक एक जुमले में एक्सप्लेन भी करूंगा। फिर जैसे मैंने कहा आखिर में हम इसके बारे में कुछ Übung यानी एक्सरसाइज भी कर लेंगे। चलिए was के बारे में बात करते हैं। Was का मतलब है दोस्तों क्या, यानी व्हाट। आपने कहा ich trinke gern Orangensaft, यानी मैं शौक से ऑरेंज जूस पीता हूँ या पीती हूँ या पी रहा हूँ, इन सब के लिए यही है मतलब ich trinke gern Orangensaft। अब मैंने आपसे क्या पूछा था? तो दोस्तों मैंने आपसे पूछा था was trinken Sie gern, was trinken Sie gern, यानी आप शौक से क्या पीते हैं, was। तो आपने कहा था ich trinke gern Orangensaft। इसका मतलब ये हुआ कि Orangensaft के बारे में बताने के लिए या पूछने के लिए मैंने इस्तेमाल किया क्वेश्चनल प्रोनाउन was। किसी चीज़ के बारे में पूछना हो तो वो आप was इस्तेमाल करते हैं। अगला प्रोनाउन दोस्तों wie, wie यानी how. English में ये हाउ कहेंगे और उर्दू में कैसे की सेंस में आएगा ज़्यादा। जी फॉर मिसाल के तौर पे wie geht es Ihnen, wie geht es Ihnen, मैंने आपसे पूछा कि how are you, wie geht es Ihnen, तो आपने कहा danke mir geht es gut, यानी मेरे साथ अच्छा चल रहा है। आपको पता है कि जर्मन में how are you ऐसे पूछते हैं कि आपके साथ कैसा चल रहा है, तो how is it going with you पूछते हैं ना। तो आप जर्मन में कैसे कहेंगे wie geht es Ihnen, लफ्जी मतलब है how is it going with you, और आपने कहा danke mir geht es gut, यानी कैसा चल रहा है, gut चल रहा है। तो wie का जवाब gut के तौर पे आया। ये हो गया wie। चलिए अब देखिए वो, वो, वो दोस्तों इसका मतलब है वेयर, कहाँ।
Ich wohne in Lahore, मैं लाहौर में रहता हूँ या रहती हूँ या रह रहा हूँ। Ich wohne in Lahore। अब मैंने आपसे लाहौर के बारे में कैसे पूछा था? मैंने आपसे पूछा था वो wohnen Sie, यानी वो का इस्तेमाल मैंने किया पूछने के लिए कि आप कहाँ पर रहते हैं। Wo wohnen Sie, आपने कहा ich wohne in Lahore। तो वो का इस्तेमाल कुछ इस तरह से होता है कहाँ के सेंस में, आप कहाँ पढ़ रहे हैं, आप कहाँ रह रहे हैं, इन सब मुख्तलिफ चीज़ें, लेकिन हमेशा कहाँ के सेंस में होगा। फिर दोस्तों woher, woher का मतलब है कहाँ से। कहाँ से जो है ना ये निस्बतन ज़्यादा बाय नेचर कॉमन के साथ इस्तेमाल होगा। आप कहाँ से आ रहे हैं या आप कहाँ से आते हैं, ये इस सेंस में कि आप कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर मैं आपको पूछूं woher kommen Sie, तो इसके दोनों मतलब हो सकते हैं कि आप अभी इस वक्त कहाँ से आ रहे हैं या फिर ये आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो आप कह सकते हैं ich komme aus Pakistan, मैं पाकिस्तान से बिलोंग बिलोंग करता हूँ या मैं पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता हूँ। Ich komme aus Pakistan। Woher का मतलब दोस्तों कहाँ से, वेयर फ्रॉम इंग्लिश में आप कहेंगे। अगला क्वेश्चनल प्रोनाउन wohin, यानी कहाँ को, किधर को, इस सेंस में ना, आ, कहीं को जा रहा हो तो आप पूछेंगे भाई wohin fahren Sie, यानी आप किधर जा रहे हैं, किधर को जा रहे हैं। When you are moving away from a point, तो फिर आप क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल करेंगे wohin, किधर को। तो मिसाल के तौर पे आप कह सकते हैं ich fahre nach Berlin, मैं बर्लिन जा रहा हूँ। आप देखें बर्लिन जा रहा हूँ, किधर को जा रहे हैं, बर्लिन को जा रहा हूँ। तो wohin इस्तेमाल होगा ये पूछने के लिए कि किधर को, कहाँ को, किस डायरेक्शन में, ठीक है ना, इस, इसके लिए इस्तेमाल होगा। अच्छा, फिर नेक्स्ट वाला क्वेश्चनल प्रोनाउन दोस्तों वेयर, वेयर यानी हु, कौन, आ, किसी के बारे में पूछने के लिए कि ये मिसाल के तौर पे wer ist das, wer ist das, who is this, ये कौन है, आप किसी का नाम लेके बता सकते हैं। मिसाल के तौर पे das ist Peter Schmidt। Peter Schmidt दोस्तों बहुत टिपिकल जर्मन नेम है। सो Peter Schmidt, das ist Peter Schmidt, ये पीटर श्मिट है। तो मैंने पूछा क्या था, wer ist das, das ist Umar, das ist Usman, das ist Yasmin। तो अमूमन वेयर के लिए आ, पूछते हैं कि कौन के सेंस में ना। अगला क्वेश्चनल प्रोनाउन दोस्तों warum, यानी क्यों।
इसमें आपको थोड़ी सी बारीकी है, मैंने एक पॉइंट आउट करनी है, बतानी है। बहरहाल मैं पूछना चाह रहा हूँ कि तुम काम क्यों नहीं करते, तो मैं क्या कहूँगा? Warum arbeitest du nicht? Warum arbeitest du nicht? Arbeiten यानी काम करना। Warum arbeitest du nicht? तुम काम क्यों नहीं करते? अब इसके जवाब दोस्त, दोस्तों दो तरीके से हो सकते हैं। Warum क्योंकि ऐसा वर्ड है जिसमें आपको कोई रीज़न या वजह बतानी पड़ती है, और वजह बताने के लिए जर्मन में आप दो अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, एक वाइल और एक then. दोनों का मतलब इंग्लिश में होगा because. आप तुम काम क्यों नहीं करते, आप कहेंगे because, ये वजह है कि मैं नहीं करता। तो इसमें वाइल भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप और then भी इस्तेमाल करते हैं, और दोनों आपको मिलेंगे जगह जगह। वाइल दोस्तों एक ऐसा समझिए कि वर्ड है जो कि हम ग्रामर में कहते हैं Nebensatz को ट्रिगर करता है, और Neben यानी ऑक्सिलरी सेंटेंस कहलाते हैं वो। उसमें वाइल आप जब भी इस्तेमाल करेंगे ना, उसमें आप मेहरबानी करके वर्ब को आखिर में ले जाइएगा। वाइल के साथ वर्ब को आपने आखिर में लगाना हो। आपने वाइल ich habe keine Arbeit नहीं कहना, बल्कि आपने कहना weil ich keine Arbeit habe। Weil ich keine Arbeit habe, क्योंकि मेरे पास कोई काम नहीं है। तो आप कहेंगे, आप वाइल का मतलब because, because I don't have work, तो इसमें आपने कहना है weil ich keine Arbeit habe, और ना कि आपने कहना है weil ich habe keine Arbeit। अच्छा, then का मतलब भी दोस्तों because ही है, और then में ये कोई कदगन नहीं है, कोई किसी किस्म की रुकावट नहीं है। इसमें आप वर्ब को अपनी नॉर्मल सेकंड प्लेस पे लगाएं और कहें denn because ich habe keine Arbeit, I don't have work, ich habe keine Arbeit। इसमें आपने haben को पर्सन के बाद नेक्स्ट सेकंड प्लेस पर ही लगा दिया। तो दोस्तों ये जो है ना, इस तरीके से warum का जवाब बनेगा, Warum arbeitest du nicht, तुम काम क्यों नहीं करते। अगर आप करके बात करनी है, Warum arbeiten Sie nicht, दोनों का मतलब है कि काम क्यों नहीं करते आप या तुम। तो जवाब में अब वंस अगेन मैं आपको बता दूं, दो तरीके से जवाब दे सकते हैं, वाइल के साथ भी और then के साथ भी। वाइल का मतलब भी because है, then का मतलब भी because है। वाइल के साथ आपने वर्ब सिर्फ एंड में लगाना है, weil ich keine Arbeit habe, और वर्ब को बिल्कुल जो आपने सेकंड प्लेस से उठा के सिर्फ उसको एंड में ले जाना है, ich के मुताबिक ही है वो। और जब आप then इस्तेमाल करेंगे तो वर्ब पर्सन के बाद ही आएगा, यानी denn ich habe keine Arbeit।
तो दोनों का मतलब एक ही है, क्योंकि मेरे पास काम नहीं है। तो दोस्तों ये थोड़ी सी बारीकी warum और weil और denn के बारे में। उसके बाद अगला क्वेश्चनल प्रोनाउन देखते हैं, wann। Wann का मतलब है जी कब, यानी when. अगर मैं आपको पूछूं wann kommt der Lehrer, wann kommt der Lehrer, यानी उस्ताद कब आ रहे हैं, उस्ताद कब आ रहा है, तो मिसाल के तौर पे आप कह सकते हैं er kommt am Montag, er kommt am Montag, यानी वो मंडे को आ रहा है। आपको याद आया कि डेज के साथ प्रेपोजिशन am लगती है, ऑन की सेंस में, ऑन मंडे, ऑन ट्यूसडे। तो er kommt am Montag, वो पीर को आ रहा है, मंडे को आ रहा है। तो मेरा सवाल क्या था दोस्तों, wann, यानी जब भी पूछना हो कब कोई आएगा या जो कब कुछ का कोई काम होगा, तो आप पूछेंगे क्वेश्चनल प्रोनाउन wann। फिर दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चनल प्रोनाउन welche, यानी विच। Welche दोस्तों welche के तौर पे भी आपको मिलेगा, welcher के तौर पे भी मिलेगा, welches के तौर पे भी मिलेगा। ये वेल्श बेसिकली है जिसके आगे थोड़ी सी ending E R, E S या ई, ई, ई एन वगैरह लगेगा अकॉर्डिंग टू नाउन, नाउन के मुताबिक। बहरहाल मैंने मिसाल के तौर पे आपको यहाँ welche लिखा है, और welche का मतलब कौन सा, कौन सी इस सेंस में उर्दू में आएगा, यानी विच। एक सवाल इसका मिसाल के तौर पे हो सकता है, Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie, यानी welche Sprachen का मतलब है कौन सी लैंग्वेजेस, और sprechen दोस्तों बोलना, टू स्पीक। तो welche Sprachen sprechen Sie, आप कौन सी जुबानें बोलते हैं। आप मिसाल के तौर पे कह सकते हैं ich spreche Urdu und Englisch, ich spreche Urdu und Englisch, I speak Urdu and English. तो आपने देखा कौन सी जुबानें, इसके लिए क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल किया welche। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा welche, welcher, welches, इसके मुख्तलिफ किस्म के शक्लें हो सकती हैं, उसके बारे में हम फिर किसी वक्त बात करेंगे। और दोस्तों एक और क्वेश्चनल प्रोनाउन um wie viel Uhr, um wie viel Uhr यानी एट what time. ये डब्ल्यू से नहीं तो नहीं बिल्कुल स्टार्ट हो रहा, लेकिन फिर भी ये डब्ल्यू क्वेश्चंस में ही शुमार होता है wie viel की वजह से। Um wie viel Uhr का मतलब है एट what time, कितने बजे।
तो मिसाल के तौर पे दोस्तों मैंने आपसे पूछा um wie viel Uhr kommt Sabine, um wie viel Uhr kommt Sabine, यानी साबीने कितने बजे आएगी। आप मिसाल के तौर पे कह सकते हैं sie kommt um acht Uhr, sie kommt um acht Uhr, यानी वो आएगी आठ बजे। तो दोस्तों आपने देखा उम wie viel Uhr में आपको एक पॉइंट ऑफ टाइम बताना पड़ता है, at what time, at what hour वो आएगी। तो आपने कहा sie kommt um acht Uhr, इतने बजे आएगी। ठीक है जी, ये um wie viel Uhr हो गया। अब अगला वाला देखते हैं। फिर दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि wie जो है ना, how, how का कमाल ये है कि wie के साथ बहुत से मुख्तलिफ, तमाम तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन बहुत से एडजेक्टिव्स लग जाते हैं, और जब वो wie के साथ आप उनको जोड़ देते हैं ना, तो वो एक अलहदा एक क्वेश्चनल प्रोनाउन बन जाता है और उसका अपना एक मीनिंग होता है। जिस तरह आ, मिसाल के तौर पे मैंने यहाँ तीन लिखे हैं, देखें wie alt यानी how old, wie teuer यानी how expensive, और wie viel यानी how much. तो आपने देखे जब ये क्वेश्चनल प्रोनाउन बनाते हैं ना आप wie के साथ मिला के और एक एडजेक्टिव को मिला के, तो इनका ऑल्दो ये सब wie से स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन सबका अपना मतलब होता है और वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है। मतलब wie alt का मतलब कितने पुराने या कितने ओल्ड, कितने उम्र के हो गए, इस सेंस में इस्तेमाल होता है wie alt, how old. और wie teuer, how expensive, कितना महंगा या कितनी महंगी, इस सेंस में। फिर wie viel, how much, कितना, कितनी की सेंस में, how much, अमूमन कीमत वगैरह के लिए। तो देखें अगर मैं आपको पूछूं wie alt sind Sie, how old are you, तो आप कहेंगे ich bin for example fünfundzwanzig Jahre alt, ich bin fünfundzwanzig Jahre alt, I am twenty five years old. तो ये ट्वेंटी फाइव ईयर्स ओल्ड के लिए मैंने क्या पूछा था, wie alt यानी how old. Wie teuer ist das Auto, wie teuer ist das Auto यानी गाड़ी या कार कितनी महंगी है, how expensive is the car. तो आपने कहा es ist sehr teuer, es से मुराद das Auto, es ist sehr teuer, it is very expensive. तो देखें wie teuer में आपको ये भी कह सकते हैं, उसकी कीमत भी बता सकते हैं, es kostet Zwanzigtausend Euro, it cost twenty thousand Euro. तो इस तरह से कुछ कीमत भी बता सकते हैं, लेकिन बहरहाल ये भी कह सकते हैं it is very expensive, es ist sehr teuer। फिर दोस्तों एक और एग्जाम्पल देखिए, यानी वी के साथ किसी सिफ्त को या एडजेक्टिव को मिला के जो बनता है W-Frage। Wie viel kostet das Buch, how much does the book cost. English में आप जो कहेंगे how much does the book cost, wie viel kostet das Buch, किताब की कीमत कितनी है। तो आप कह सकते हैं मिसाल के तौर पे es kostet fünfzig Euro। Es से मुराद das Buch, es kostet fünfzig Euro, यानी इस किताब की कीमत पचास यूरो है। दोस्तों आप जुमले को अगर नज़र मारें तो सबसे पहले W-Frage में क्वेश्चनल प्रोनाउन लगता है, यानी Fragewort लगता है, was, wie, wo, wie alt वगैरह, ये सब सबसे पहले ये लगेगा। फिर सेकंड प्लेस पे देखिए वर्ब आता है। आपको पता है जर्मन ज़ुबान में जनरली सेकंड प्लेस पर हमेशा वर्ब होता है, सिर्फ यस नो क्वेश्चन में या नाइन Frage में वर्ब से शुरू होता है, लेकिन W-Frage में याद रखिए हमेशा वर्ब सेकंड प्लेस पे होता है। Wie alt sind Sie में देखिए wie alt हो गया जी क्वेश्चनल प्रोनाउन, <coughs> sind हो गया वर्ब हो गया ये sein, और Sie हो गया जी पर्सन। तो नेक्स्ट वाले में भी देखिए Wie teuer ist das Auto, wie teuer questional pronoun, ist हो गया ये वर्ब sein और das Auto हो गया यहाँ पर सब्जेक्ट। और <clears throat> तीसरे एग्जाम्पल में देखिए Wie viel kostet das Buch, यानी how much does the book cost, wie viel हो गया जी क्वेश्चनल प्रोनाउन, सेकंड प्लेस पे वर्ब आ गया, ये kosten verb है टू कॉस्ट, और सब्जेक्ट या पर्सन उसके बाद आ जाता है, तो वो यहाँ पर है das Buch। तो ये दोस्तों इसका स्ट्रक्चर होता है क्वेश्चनल प्रोनाउन का, जिसमें सबसे पहले क्वेश्चनल प्रोनाउन, फिर वर्ब और फिर पर्सन आता है, उसके बाद कोई ऑब्जेक्ट हो तो वो साथ आ जाता है। तो चलिए आगे चलते हैं। फिर दोस्तों आपको पता है कि जर्मन ज़ुबान में चार सो कॉल्ड केसेस हैं। आइंस में आप डीप तो नहीं जाएंगे इन केसेस में, लेकिन आपको मोटा मोटा सा मालूम होगा कि नॉमिनाटिव, डाटिव, आकुजाटिव और गेनिटिव, ये चार केसेस हैं। तो मैं आपको बताऊंगा इनमें सवाल कैसे होते हैं, ये होते क्या हैं थोड़ा सा बताऊंगा, और ये कि इनमें क्वेश्चन प्रोनाउन कैसे लगते हैं और Frage W-Fragen कैसे बनते हैं।
देखिए नॉमिनाटिव, नॉमिनाटिव को इंग्लिश में कहते हैं जी सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यानी करने वाला, डूअर ऑफ द एक्शन जो होता है ना किसी जुमले में, वो नॉमिनाटिव होता है। ये नॉमिन ये जितने भी केसेस हैं ना दोस्तों, they have something to do with the with the nouns. ये नाउन की हैसियत के बारे में बताते हैं कि एक जुमले में अगर दो या तीन नाउन हैं तो किस नाउन की क्या हैसियत है, तो वो सब्जेक्ट के तौर पे है, ऑब्जेक्ट के तौर पे है या इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, इस तरह से। तो नॉमिनाटिव कहते हैं जी सब्जेक्ट को, यानी डूअर ऑफ द एक्शन को, करने वाला। मिसाल के तौर पे Was ist das, was ist das, ये क्या है, what is this. आपने कहा das ist ein Laptop, ये एक लैपटॉप है। तो देखें लैप वो लैपटॉप के बारे में मैंने पूछना था तो मैंने क्या क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल किया, was। और was का मतलब है क्या, ये क्या है, आपने कहा ये एक लैपटॉप है। किसी इंसान के बारे में पूछना हो दोस्तों तो हम यूं पूछेंगे wer ist das, wer ist das यानी who is this. तो किसी का नाम आप बता सकते हैं, das ist Umar, das ist Abdullah, ठीक है ना, das ist Peter Schmidt हमने भी किया था। तो who is this, who के लिए आप कहेंगे, इस्तेमाल करेंगे क्वेश्चन प्रोनाउन वेयर। और das ist Umar, ये उमर है, तो ये उमर और ऊपर लैपटॉप, ये दोनों सब्जेक्ट हैं, नॉमिनाटिव हैं। अगर एक जुमले में दोस्तों एक ही नाउन होता है ना, जिस तरह यहाँ पर है लैपटॉप या फिर नीचे उमर, अगर एक ही नाउन हो तो वो फिर उसमें वो सब्जेक्ट ही होता है। अगर एक ही नाउन हो तो वो सब्जेक्ट ही होता है, उसमें ऑब्जेक्ट का कोई किस्सा नहीं है। तो नॉमिनाटिव में बस ये जहन में रखिए कि क्वेश्चनल प्रोनाउन दो इस्तेमाल होते हैं, was और वेयर। किसी चीज़ के बारे में पूछना हो तो was, और अगर किसी इंसान के बारे में पूछना हो तो फिर वेयर, यानी कौन के सेंस में। चलिए अब नेक्स्ट वाले केस को देखते हैं, यानी आकुजाटिव।
ये जो केसेस होते हैं ना दोस्तों, इनका ताल्लुक नाउन्स के साथ होता है, यानी इन से हमें ये पता लगता है केसेस से कि एक जुमले में जो नाउन है उसकी हैसियत क्या है, यानी वो सब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट है या इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, इंग्लिश ग्रामर में जो इनको कहलाते हैं। तो ये बेसिकली हमें हैसियत बताते हैं एक नाउन की एक जुमले में। <clears throat> तो जर्मन ज़ुबान में यही चारों केसेस हैं, नॉमिनाटिव, आकुजाटिव, डाटिव और गेनिटिव। आकुजाटिव को देखते हैं तो इसमें देखिए आपको एक जुमला नज़र आ रहा है, Ich kaufe einen Computer, Ich kaufe einen Computer, यानी मैं एक कंप्यूटर ख़रीद रहा हूँ। इसमें देखिए एक तो सब्जेक्ट क्या है, ich, यानी मैं करने वाला कौन है? Ich यानी मैं। और ऑब्जेक्ट क्या है इसमें? ऑब्जेक्ट है जी कंप्यूटर। तो ज़ाहिर है आपको पूछा गया था आप क्या खरीद रहे हैं, What are you buying, what. अब कंप्यूटर के बारे में अगर पूछना है आपने तो आपका आपका सवाल क्या था? Was यानी क्या। तो आपको पूछा गया था Was kaufen Sie, तो आपने जवाब दिया Ich kaufe einen Computer। तो अगर आप ये या अकुजाटिव के तौर पर भी देखें तो चीज़ों के लिए पूछने के लिए क्या है? Was। एक और जुमला देखिए, इसमें लिखा हुआ है Fatima heiratet den Arzt। Fatima heiratet den Arzt यानी Fatima is marrying the doctor। दोस्तों आपको अकुजाटिव में शायद आपने पढ़ा हो कि अकुजाटिव में यानी ऑब्जेक्ट फॉर्म में जो der वाले नाउन है ना, वो der से बदल के उनका डेफिनेट आर्टिकल हो जाता है den, यानी Fatima heiratet der Arzt नहीं कहेंगे बल्कि Fatima heiratet den Arzt, यानी Fatima is marrying the doctor। तो ये den आपको नजर आएगा अकुजाटिव में, अमूमन der वाले नाउन हमेशा den हो जाएंगे। अब इसमें देखिए हमें कहा गया है कि फातिमा डॉक्टर से शादी कर रही है। अब डॉक्टर कोई चीज़ तो नहीं है, उसके लिए मैं was तो नहीं कह सकता। तो दोस्तों अकुजाटिव में ऑब्जेक्ट जब इंसान हो तो उसके लिए हम पूछते हैं wen, wen heiratet, wen heiratet Fatima, Fatima किससे शादी कर रही है। ये किससे जो है ना जी, ये हो गया when. हुम, इंग्लिश में आप कहेंगे whom does, whom is Fatima marrying, whom is Fatima marrying, तो ये हो गया when heiratet Fatima, और जवाब आया जी Fatima heiratet den Arzt, Fatima doctor से शादी कर रही है। तो हमने ये सीखा कि अकुजाटिव में जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है मतलब उसमें दो तरह के क्वेश्चनल प्रोनाउन इस्तेमाल होते हैं। एक होता है was चीज़ों को पूछने के लिए, और एक होता है when यानी इंसानों के लिए पूछने के लिए। Wen का मतलब इंग्लिश में होगा हुम, और was का तो वही है what. तो दोस्तों चलिए आप ज़रा डाटिव को नज़र मारते हैं। डाटिव दोस्तों जिसको ग्रामर में कहते हैं इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो ये भी ऑब्जेक्ट है, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के अलावा एक और ऑब्जेक्ट जो नेक्स्ट होगा वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा। मिसाल के तौर पे आपने कहा das Auto gehört dem Lehrer. Das Auto gehört dem Lehrer, gehören यानी टू बिलोंग टू, मलकियत होना। तो आपने मुझे कहा ये गाड़ी जो है ये उस्ताद की मलकियत है। Das Auto gehört dem Lehrer. तो दोस्तों ये बिलोंग्स टू द टीचर है ना, ये टू द वाले जो चीज़ें होती है ना इंग्लिश में, ये अमूमन डाटिव होती है। तो मैंने आपको पूछा था wem gehört das Auto, यानी to whom does the car belong. ये टू हुम जो है ना जी, ये है डाटिव, और टू हुम ये जर्मन में इसका Fragewort क्या होगा, क्वेश्चनल प्रोनाउन क्या होगा, वेम। वेम, वेम का अंग्रेजी में तर्जुमा होगा टू हुम। तो to whom does the car belong, ये वेम हो गया। अच्छा जी, एक और देखिए example, die Frau gibt dem Kind das Buch. Die Frau gibt dem Kind das Buch, यानी औरत बच्चे को किताब देती है या दे रही है। Die Frau gibt dem Kind, इसमें देखिए तीन नाउन है, एक नाउन हो गया दी फ्राउ, एक हो गया देम किंड और एक हो गया das Buch। ये तीन नाउन है। अब इनमें आप गौर कीजिए करने वाला कौन है, डूअर ऑफ द एक्शन कौन है, वो है दी फ्राउ। तो दी फ्राउ हो गया जी नॉमिनेटिव। उसके बाद गिफ्ट, ये गेबन से निकला है, to give. The woman gives, the, क्या चीज दे रही है औरत, das Buch, das Buch, the book. तो ये das Buch है ना दोस्तों, ये हो गया जी Akkusativ. What does the woman give, आप कहेंगे द बुक, ठीक है, das Buch। और किसको दे रही है, किसको, dem Kind, यानी कि to the child, to the child. ये टू द जो है ना दोस्तों, ये डाटिव है। द वुमन, इंग्लिश में आप कहेंगे the woman gives the book to the child. तो इसमें आप चाइल्ड का बारे में अगर आपने पूछना है तो आप इस्तेमाल करेंगे जी क्वेश्चनल प्रोनाउन वेम। वेम का मतलब वही टू हुम। तो इंग्लिश में इस जुमले को, सवाल का कुछ इस तरह से मतलब होगा, to whom does the woman give the book, यानी wem gibt die Frau das Buch, wem gibt die Frau das Buch, यानी सवाल है to whom does the woman give the book, और जवाब आया जनाब die Frau gibt dem Kind das Buch, यानी the woman gives the book to the child.
तो ये दोस्तों थोड़ा सा आपको एक आइडिया देना था कि डाटिव जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को कहते हैं, और इसमें क्वेश्चन जो होता है ना वो होता है वेम, यानी टू हुम। वो पहले जो आकुजाटिव था उसमें था वेन, यानी हुम। मिसाल के तौर पे हमने किया था whom is the woman marrying, whom is Fatima marrying, ठीक है ना, तो वो था वेन, और ये है जी वेम, यानी टू हुम। तो इंग्लिश में Dativ very often to whom करके बनता है। आखिरी केस है दोस्तों गेनिटिव। गेनिटिव भी कभी कभी इस्तेमाल होता है, और गेनिटिव इंग्लिश में जो तकरीबन होता है ऑफ the, जिस तरह people of the world, students of the class, cap of the pen, ये ऑफ the जो एक्सप्रेस होता है ना, ये जर्मन में गेनिटिव के जरिए एक्सप्रेस होता है। आ, मिसाल के तौर पे आ, मैंने आपसे पूछा Wessen Handy kaufst du, whose mobile phone are you purchasing. ये वेसन जो है ना दोस्तों, ये हुज जो है ना वेसन, ये सवाल क्वेश्चनल प्रोनाउन है जी गेनिटिव का। Wessen Handy kaufst du, तुम किसका मोबाइल फोन खरीद रहे हो? तो आपने मुझे शॉर्ट जवाब दिया das Handy des Mannes, the mobile phone of the man. ये डेस जो है ना यहाँ ऑफ the के सेंस में, दस हैंडी ये गेनिटिव है, das Handy des Mannes, the mobile phone of the man. आपने देखा गेनिटिव में डेस हो गया और मन के साथ ई एस भी आगे लग गया। तो लेकिन इसका क्वेश्चनल प्रोनाउन गौर कीजिए क्या था, वेसन यानी हुज। एक और मिसाल देखिए, Wessen Tochter ist eine Studentin, यानी whose daughter is a student, किसकी बेटी तालिबा है। तो आपने जवाब दिया die Tochter der Lehrerin, die Tochter der Lehrerin यानी the daughter of the lady teacher, the daughter of the lady teacher. तो ये भी गेनिटिव है दोस्तों, दी Lehrerin होता है ना, लेकिन वो गेनिटिव में der Lehrerin हो जाएगा, the daughter of the teacher. तो आ, सवाल लेकिन क्या था, क्वेश्चनल प्रोनाउन क्या था? आपने देखा ये ऑफ the वाली चीजों के लिए जो सवाल होता है ना वो होता है वेसन, यानी whose, whose daughter is a student. तो ये हुज के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, वेसन। तो दोस्तों ये मैंने आपको थोड़ा सा बताना चाहा कि जो केसेस हैं नॉमिनेटिव, आकुजाटिव, डाटिव और गेनिटिव, उनमें क्वेश्चनल प्रोनाउन कौन से यूज होती हैं, W-Frage, इनके भी आपकी नज़र से गुजरेंगे तो आपको अंदाज़ा होना चाहिए वेसन क्या है, वेम क्या है, तो वेन क्या है। तो उस मकसद के लिए मैंने आपको ये केसेस के मुताबिक भी क्वेश्चनल प्रोनाउन बताए हैं।
चलिए अब हम थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं। आपके सामने ये दस सवालात हैं जिनमें के क्वेश्चनल प्रोनाउन मिसिंग हैं, लेकिन एक शॉर्ट सा जवाब दिया हुआ है। आप दोस्तों जवाब को देखिए और ये अंदाज़ा लगाइए कि सबसे बेहतरीन क्वेश्चनल प्रोनाउन इसमें कौन सा इस्तेमाल होगा, और वो जवाब के मुताबिक आपको जवाब से एक आइडिया मिल जाएगा किस तरह से होना है। Bitte ergänzen Sie die Fragepronomen, इसका मतलब है please complete the questional pronouns. तो आप इनको देखिए और यहाँ पर अपनी वीडियो को पॉज कीजिए और जब आप कर लें तो दोबारा ऑन कीजिए और उसके बाद देखते हैं कि आपने कौन से दुरुस्त किए हैं। मैं आपको तमाम जुमलों के सही जवाबात फिर समझाऊंगा। तो चलिए यहाँ पर आप पॉज कीजिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपने सही जवाब दिए होंगे और सही क्वेश्चन प्रोनाउन इस्तेमाल किए होंगे। तो चलिए हम इन जुमलों को एक एक करके नज़र मारते हैं। Frage eins, fährt heute nach Frankfurt, आज फ्रैंकफर्ट जा रहे हैं। तो जवाब आया था जी हेर म्यूलर, मिस्टर म्यूलर। अब जाहिर है किसी का नाम दिया हुआ है किसी इंसान का, तो आपने यही पूछा था कौन आज फ्रैंकफर्ट जा रहा है, Wer fährt heute nach Frankfurt, और जवाब आया जी Herr Müller. Müller very typical German name दोस्तों। Frage zwei, Nummer zwei, möchten Sie trinken, आप पीना चाहेंगे, आप पीना चाहते हैं। जवाब आया जी Kaffee bitte। तो ऑफ कोर्स पूछा गया था आप क्या पीना चाहते हैं, Kaffee है ना, तो इसको पूछने के लिए आपने लगाया was, was möchten Sie trinken। Nummer drei, जवाब आया जी aus Pakistan, यानी पाकिस्तान से। तो जाहिर है पूछा गया, या तो पूछा गया आप कहाँ से आ रहे हैं या फिर कहाँ से आते हैं, यानी कहाँ से बिलोंग करते हैं, कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं, उस सेंस में इस्तेमाल भी होता है ये। तो aus Pakistan जब आपने जवाब दिया तो आपको पूछा गया था दोस्तों woher kommst du, woher तुम कहाँ से बिलोंग करते हो, तुम कहाँ से ताल्लुक़ रखते हो, woher kommst du, कहाँ से आते हो इस सेंस में। Nummer vier, जवाब है जी zwei Kilo bitte, दो किलोग्राम प्लीज, zwei Kilo bitte। तो पूछा गया था जी Tomaten möchtest du kaufen, टमाटर तुम खरीदना चाहते हो। तो अब दोस्तों अगर एक तादाद है, एक क्वांटिटी है, तो आपने ऑफ कोर्स पूछा होगा wie viele Tomaten möchtest du kaufen, wie viele Tomaten, how many tomatoes, how many tomatoes you would like to buy, तुम कितने टमाटर खरीदना चाहोगे। तो आपने कहा zwei Kilo bitte। Nummer fünf, दोस्तों जवाब है vier hundert Euro। देखिए ये एक अमाउंट ऑफ मनी है, ये एक कीमत है। तो पूछा गया था wie viel kostet dein Computer, यानी तुम्हारा kosten, ये वर्ब जो है ना, kosten का मतलब है टू कॉस्ट। तो wie viel kostet, कितनी कीमत है, how much does your computer का cost, wie viel kostet dein Computer, और आपने कहा vier hundert Euro। तो wie viel how much और wie viele ऊपर जो है इसका मतलब है how many. कीमत वगैरह के लिए wie viel इस्तेमाल करते हैं और तादाद के लिए, क्वांटिटी के लिए wie viele है, यानी how many. तो चलिए नेक्स्ट को देखते हैं, Nummer sechs। Danke sehr gut, danke sehr gut। तो इसका मतलब है कि आपको पूछा गया था wie geht es Ihnen, wie geht es Ihnen यानी आपके साथ कैसा चल रहा है। आपने कहा danke sehr gut। फिर आपको जी एक जवाब आया im August, im August यानी अगस्त में। तो दोस्तों आपको पूछा गया था जी heiratet deine Tochter, तुम्हारी बेटी शादी कर रही है। तो आपने कहा im August, तो जाहिर है पूछा गया था कब शादी कर रही है, wann heiratet deine Tochter, wann heiratet deine Tochter, तो आपने कहा im August। Nummer acht, आपने किसी सवाल के जवाब में कहा जी in den USA, in den USA यानी अमेरिका में, यूएसए में। तो दोस्तों आपको पूछा गया था लीक liegt Washington यानी कहाँ वाक़या है, वो liegt Washington। आपने वो इसलिए कहा कि आपको एक किसी जगह का पूछा गया था कि जब वो जगह कहाँ पर लोकेटेड है। Liegen दोस्तों एक वर्ब है, liegen का मतलब है टू बी लोकेटेड। तो वो liegt Washington का मतलब है वॉशिंगटन कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर वाक़या है। तो आपने जवाब दिया in den USA यानी अमेरिका में।
फिर दोस्तों Nummer neun को देखिए। Nummer neun meine Cousine Yasmin, मेरी कज़न यास्मीन। तो अब सवाल क्या था जी? सवाल था wen heiratest du, यानी whom are you marrying, whom are you marrying यानी किसको, किससे शादी कर रहे हो, किससे शादी कर रही हो। तो क्या है, meine Cousine Yasmin, तो अपनी कज़न यास्मीन के साथ। तुम यानी तुम किससे शादी कर रहे हो, तो आपने कहा अपनी कज़न यास्मीन के साथ। तो हुम की सेंस में हुम are you marrying, ये दोस्तों क्या था, wen Akkusativ. और Nummer zehn last में देखिए जवाब में आ, कहा गया weil ich es vergessen habe, weil ich es vergessen habe, because I have forgotten it. आपको याद आया कि वाइल के साथ वर्ब आपने एंड में लगाना होता है। Weil ich es vergessen habe, because I have forgotten it. तो दोस्तों आपको क्या पूछा गया था, Warum kommst du so spät? Spät मतलब late, so spät so late. Warum kommst du so spät? Why are you coming so late? तो आपने कहा weil ich es vergessen habe, because I have forgotten it. दोस्तों वाइल जब भी होगा तो इसका जवाब फिर पूछा, इसका सवाल जो पूछा गया था वो था warum, क्योंकि आप एक वजह बयान कर रहे हैं ना, और वजह पूछने के लिए आप इस्तेमाल करते हैं क्वेश्चन प्रोनाउन warum। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आज के लेसन में आपको क्वेश्चनल प्रोनाउंस थोड़े से मज़ीद क्लियर हो गए होंगे। फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल होते हैं, जगह जगह आपको नज़र आएंगे, was, wie, वो, वो है वगैरह। तो अब आपको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग इसकी बेहतर होगी होगी कि क्वेश्चनल प्रोनाउन कौन कौन से हैं जो फ्रीक्वेंटली इस्तेमाल होते हैं, उनके मतलब क्या हैं, और फिर ये केसेस के मुताबिक ये कैसे होते हैं। नॉमिनेटिव के क्वेश्चनल प्रोनाउंस जो होते हैं वो मैंने आपको बताया था was या वेयर होता है, और अक्यूज़ेटिव ऑब्जेक्ट के बारे में, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बारे में पूछना हो तो वो होगा जी चीज़ के लिए was और इंसानों के लिए wen यानी हुम की सेंस में, और डाटिव यानी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है उसके लिए क्वेश्चनल प्रोनाउन होता है जी वेम यानी टू हुम की सेंस में, और last but not least Genitiv यानी ऑफ the, of the की सेंस में जो जवाब होता है उसके लिए सवाल पूछा जाता है wessen, wessen यानी हुज, तो हुज जो है ना ये गेनिटिव का क्वेश्चन प्रोनाउन है। तो दोस्तों अब मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले लेसन में अनकरीब मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।